बाज और चूजों की कहानी, एक काव में एक किसान रहता था, एक बार उसे कही से बाज का एक अंडा मिला, उसने वह अंडा मुर्गी के अंडे के साथ रख दिया, मुर्गी उस अंडे को अन्ने अंडों के साथ सेने लगी, कुछ दिनों में मुर्गी के अंडे में से चूज बड़ा होने लगा चूजों के साथ रहते हुए उससे कभी एहसास ही नहीं हुआ कि वह चूजा नहीं बलकी बाज है वह खुद को चूजा ही समझता था और हर काम उन्हीं की तरह करता था जब उड़ने की बारी आई तो अन्य चूजों की देखा देखी वह भी थोड़ी ही उचाई तक उड़ा और फिर वापस जमीन पर आ गया उसका भी उचा उड़ने का मन करता लेकिन जब वह सबको थोड़ी ही उचाई तक उड़ता देखता तो वह भी उतनी ही उचाई तक उड़ता ज्यादा उचा उड़ने की वह कोशिश ही नहीं करता था एक दिन उसने उ पूछा वो कौन है भाई जो इतनी उचाई पर उड़ रहा है चूजे बोले वो पक्षियों का राजा बाज है वह आकाश में सबसे जादा उचाई पर उड़ता है कोई दूसरा पक्षी उसकी बराबरी नहीं कर सकता यदि मैं भी उसके जैसा उड़ना चाहूं तो बाज के पूछा कैसी बात करते हो मत भूलो तुम एक चूजे हो चाहे कितनी ही कोशिश कर लो बाज जितना नहीं उड़ पाओगे इसलिए व्यर्थ में उचा उड़ने के बारे में मत सोचो जितना उड़ सकते हो उतने में ही खुश रहो चूजे बोले बाज ने यह बात मान ली औ और कभी उचा उड़ने की कोशिश ही नहीं की बाज होने बावजूद वह पूरी जिंदगी मुर्गी के समान जीता रहा सी सोच और द्रिश्टी कोड का हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है हम सभी क्षमता और संभावनाओं से परिपूर्ण है चाहे हम क जूजे ही बनेंगे और बाज समझेंगे तो बाज बनेंगे खुद को कम ना समझे अपनी क्षमता को सीमित ना करें बाज बने और जीवन में उची उडान भरे